न्यूजिलेंड दोरे पर टीम इंडिया के लिए बूरी खबर हार्दिक पांडिया को लेकर सुरफ गांगुले ने कहा दी ये बड़ी बात चोट से जूजरे स्टार भारती ओल राउंडर हार्दिक पांडिया न्यूजिलेंड की खिलाप T20 और One Day सीरीज के लिए टीम में जगर नहीं बना पाई जिसके बाद उमीद की जा रही थी कि न्यूजिलेन की खिलाप टेस्ट सिरीज के लिए पांडिया की टीम में वापसी हो सकती है मगर BCCI अध्यक सोरफ गांगुली के बयान ने संके दे दिये है कि पांडिया के फेंस को अभी उनकी वापसी का इंतिदार करना पड़ेगा IPL संचालन परिश्यत की बेटक के इतर बात करते वे BCCI अध्यक्ष ने पांडिया की वापसी पर खुल कर बात की सोरफ गांगुली ने खुलासा करते हुए कहा कि नेशनल क्रिकेट अकेडमी में अभी भी ओल राउंडर पांडिया के इलाज चल रहा है और इसकी भी न करके बराबर ही उमीदे की वरंटी टॉफी भी खेल पाएंगे भारत और न्यूजिलेंड के बीच विलाल पाच मेचो की टीटोंटी सिरिज चल रही है जिसमें भारतिय टीम 2-0 से आगे है इसके बाद भारत को तीन वन्डे मेचो की सिरिज खेलनी है फिर दो टेस्ट मेचो की सिरिज में मेचबान को चुनोती देने के लिए मेधान पर उतरना है भारत और न्यूजिलेंड के बीच टेस्ट सिरिज से पहले गांगुली ने पांडिया की चोट की गंबीदा पर खुला सा करती वे कहा कि वो अभी तक पूरी तरह से फिट नहीं है NCA में वो इलाज करवा रहा है फिट होने में अभी थोड़ा ओर समय लगेगा पांडिया ने भारत के लिए पिछला सीमित ओवर में साउथ अफरिका के खिलाब खेला था 26 साल के पांडिया को कीवी टीम की खिलाब T20 सीरीज में भी टीम से भार रखा गया था भारत ए टीम से भी हो गयते भार हारदिक पांडिया को भारत ए टीम में भी शामिल किया गया था जो निजुलेंड दोरे पर गई थी मगर उस समय वो मेच खेलने को पूरी तरह से तयार नहीं थे जिस कारण उन्होंने अपना नाम वापस ले लिया था हालनकि इस माईने की शुरुवाद में उस्टिलिया के खिलाब मुंबई वंडे से पल टीम इंडिया की अभ्या सत्र के दोरान गेंद वाजी करते हुए देखा गया था भारत का निजुलेंड दोरा मार्च में खत्म होगा इसके बाद साउथ अफरीका के टीम भारत आईगी और उम्मीत की जा रही है कि साउथ अफरीका के खिलाब उनकी टीम इंडिया में वापसी हो सकती है फ्रेंड्स आपका के कहना साउथ अफरीका के खिलाब हार्दिक पाइंडिया की टीम इंडिया में वापसी हो पाएगी या नहीं कमेंट पर जोरूर बता चेनल को सब्सक्राइब करें दो अगली वीडियो में तब तक के लिए नमस्कार लेटिस अबडेट के लिए सब्सक्राइब कीजिए और दबाईए इस बेल आइकन को